नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे आपने जो कमेंट्स किए थे वीडियो के नीचे जाके उसका हम रिप्लाई देंगे। कम से कम 25-30 लोगों के हमने कमेंट्स इस वीडियो में लिए हैं। इसलिए हालांकि हमने नई शुरुआत की है, पहले भी करते थे लेकिन बीच में छोड़ चुके थे। आपके भी अगर आप नए हैं, कोई कमेंट्स हैं, आपकी कोई इंक्वायरी है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिएगा। हर रोज़ हम कोशिश करते हैं शाम छः सात बजे जो वीडियो डालते हैं उसमें आपको आंसर मिल जाने मिल जाएगा आपको, हम कोशिश करेंगे। तो भाई वीडियो चैनल अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि हर रोज़ आपको नए नए अपडेट मिलते रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। जावेद खान पूछते हैं, सर सप्लायर कंपनियां मुआवजा नहीं देती हैं, क्या सप्लायर कंपनियों पर मुआवजे का कानून लागू होता है? सर बिल्कुल बताना। देखिए सप्लायर कंपनियों में पहली बात बड़ी प्रॉब्लम होती है, हर चीज़ की प्रॉब्लम होती है। इस पर हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे, एक दो दिन में आ जाएगा, उस, उस पर विस्तार से बात करेंगे। बाकी सप्लायर में क्या होता है कुछ वो लंबी टॉपिक है ये, तो अलग से इस पर बात कर लेंगे अपन। एमडी शरीफ बोलते हैं कि सर कंपनी के ऊपर केस किया है UAE में कैंसिलेशन के लिए, कंपनी मेरे ऊपर झूठा केस कर दिया है forty four thousand AD damage in loss का, क्या करें बताइए। बिल्कुल ये भी एक गंभीर मुद्दा है कि आप किसी के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं तो वो आपकी आवाज़ दबाने के लिए आपके ऊपर झूठे एलिगेशन लगा देते हैं। सेम जैसे राजनीति में होता है, पॉलिटिक्स में होता है, या फिर आपने देखा होगा आपके पड़ोसी में ऐसा कुछ हो जाता है। इस पर भी हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे क्योंकि ये लंबा टॉपिक बन जाता है, तो आप वीडियो ज़रूर देखना। दो तीन दिन के भी अगले वीक में हम ये वीडियो बनाएंगे पूरी पूरी डिटेल लेने के बाद। अशोक मेघवाल ने बोला है ऐसी कभी सोचेंगे ही नहीं सर, सुना है गल्फ कंट्रीज में कोई विदेशी शादी नहीं कर सकता। हालांकि इन्होंने वो कमेंट किया था ना कि मैंने एक वीडियो बनाया था कि गर्लफ्रेंड को पहले पैसा ले लेते हैं शादी के नाम पे, फिर उनको छोड़ देते हैं, कोर्ट में मैटर चला जाता है, तो उन्होंने उसका कमेंट किया है। तो इन, इन देखिए गल्फ देशों में शादी कर सकते हैं आप, अगर आप देखिए आप हैं हिंदू रिलीजन में तो आप किसी भी दूसरे देश की कोई महिला है उससे शादी कर सकते हैं। अगर आप मोमडन हैं, मुस्लिम समाज से हैं, मुस्लिम धर्म से हैं, तो भी आप वहाँ पे शादी कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। सऊदीया में भी बहुत सारे इंडियन मुस्लिम समाज ने शादी कर रखी है, दुबई में भी कर रखी है, वो होता है, कोई बड़ी बात नहीं है, शादी लोग करते हैं। मोहम्मद जावेद ने पूछा है, सर मैंने मेरे को सऊदी आए हुए पंद्रह दिन हुए हैं, कंपनी वीज़ा में दूसरी कंपनी में जाना चाहता हूँ, मैं खामा अभी तक नहीं बनाया है, क्या मैं जा सकता हूँ? भाई आप आप कैसी बातें करते हैं, आपको यह तो पता नहीं है, आप जिस कंपनी में गए हैं ना, वीज़ा तो आपको भेजा गया है इंडिया से, आप तभी तो वहाँ पे पहुँचे हैं ना, तो वीज़ा तो वो वहाँ जाके कंपनी लगाएगी, उसमें टाइम होता है दो महीने का, तीन महीने का, तो वीज़ा तो उसी कंपनी का निकला और उसी कंपनी के नाम से आपने एंट्री की है, तो वीज़ा दूसरा आप दूसरी कंपनी में कैसे जा सकते, इतना जल्दी नहीं जा सकते बिल्कुल भी, ये दिमाग से निकाल दीजिए आप। अब बाकी कौन से देश में, चाहे कोई भी देश में हो, नहीं जा सकते। सचिन कुमार बोलते हैं, सर मैं आपने बताया गल्फ देशों का खर्चा पैंतीस हज़ार रुपये आता है, यूरोपियन कंट्री का भी मिनिमम खर्च बता दो। देखिए गल्फ देशों में क्या है कि इंडियन सरकार विदेश मंत्रालय की इनकी संधि हुई है, इंडिया की गल्फ देशों में Dubai, Qatar, Muscat, Bahrain, Kuwait की अगर बात करें तो इनके बीच में संधि हुई है, लेबर वर्क जिसको बोला जाता है, लेबर अग्रीमेंट, तो एक निर्धारित हो गया सब कुछ उसमें। और यूरोपियन देशों के साथ में इंडिया का ऐसा कोई लिंक है नहीं, कोई कोई जॉब से रिलेटेड कोई संधि नहीं है। और दूसरी बात, उनका कोई पैसा क्या लगेगा भाई? उनका वीज़ा का पैसा निर्धारित है, एम्बेसी से वीज़ा अप्लाई होता है। सिंगापुर का वीज़ा लोगे तो पहले से फिक्स है कितना लगता है। यूएसए का वीज़ा आप जा रहे हो अमेरिका, तो पता ही है कि भाई लगभग सवा सौ डॉलर के करीब, एक सौ और कुछ डॉलर लगते हैं, बारह तेरह हज़ार रुपये लगता है। तो उसमें गवर्नमेंट को इतना करने की ज़रूरत नहीं होती, इस वजह से उनके साथ ऐसा कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता है। माई इंडिया बोलते हैं सर कोई कंपनी में काम कर रहे होते हैं, छः महीने बाद कंपनी को रिजाइन दे सकते हैं, कंप, दूसरी कंपनी में जॉब कर सकते हैं दुबई में, उस कंपनी में सैलरी कम हो तो। देखिए आप मान लीजिए मेरे पास काम कर रहे हैं, मैं आपको दो हज़ार दराम दे रहा हूँ और मेरे को आप छोड़ के दूसरे के पास काम कर रहे हैं, वो आपको पंद्रह सौ दराम दे रहा है, तो उसमें तो नुकसान आपको है। वो पंद्रह सौ दे रहा है और आप उसमें जाना चाह रहे हैं तो पंद्रह सौ मिलेगी। ये तो नहीं कि आप उसको बोल दो कि नहीं नहीं मैं दो हज़ार ले रहा हूँ आपके पास पच्चीस सौ। बाकी होता यही है कि आप एक कंपनी को छोड़ के दूसरे में जा रहे हैं तो उसमें बेहतर सुविधा मिलती है, बेहतर फैसिलिटी या तनख्वाह ज़्यादा मिलती है, तभी तो जाओगे। अगर कम तनख्वाह मिल रही है पहले वाली कंपनी से तो फिर आप जा रहे हो और आप ये क्वेश्चन कर रहे हो तो आपकी ये मूर्खता हो सकती है। इस चीज़ों को ध्यान रखें थोड़ा। और कम है तो कम है, इसको कोई चैलेंज नहीं कर सकते। आप मेरे पास 2000 ले रहे हो, दूसरे के पास मुझे छोड़ के जाओगे वो 1500 दे रहा है तो दे सकता है, आपको आप आपको लेना पड़ेगा अगर आप काम करोगे तो, या फिर मेरे पास काम करोगे तो 2000 मिलेगा, वो आपको सोचना पड़ेगा। S R S L E official बोलते हैं सर नमस्कार, मैंने ईसीआर ई सी आर passport बनवा रखा है, क्या मैं उसे रिमूव कराकर ई सी एन आर passport बनवा सकता हूँ? उस समय मेरी हाई स्कूल की मार्कशीट में फादर नेम मिस्टेक था, अब मैंने ठीक करवा लिया है। हाँ बिल्कुल, अगर आपने चार सौ बीसी नहीं की है, आप समझ सकते हैं ना मेरी बात को कि पहले कई बार लोग passport बनवा लेते हैं, passport अनपढ़ का बन जाता है, उसके बाद में दसवीं की मार्कशीट कबाड़ के passport दूसरा बनवा लेते हैं, तो उस मार्कशीट की जांच होगी। जो मार्कशीट आप अप्लाई करोगे तो उसकी जांच कर सकता है पोस्ट जो passport ऑफिस कार्यालय है। अगर ओरिजिनल है आपकी, आप बता रहे हो फादर मिस्टेक नाम था, उसमें करेक्शन करवा लिया, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आप passport बनवा passport दूसरा बनवाओगे तो साथ में अटैच कर सकते हो और उसमें बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लकी सराज बोलते हैं कि सर आप आप किसी कमेंट का जवाब नहीं देते हो, आपको वीडियो बनाने से क्या फ़ायदा? भाई मैं देखिए पहली बात तो बता दूं कि कमेंट्स का जवाब देने के लिए वीडियो नहीं बनाता हूं, आपको क्लियर कर दूं, क्योंकि ज़रूरी नहीं होता कि आपका कमेंट्स का जवाब दूं तभी वीडियो बनाए, क्योंकि कमेंट्स तो पॉइंट कुछ परसेंट लोग कमेंट्स करते हैं, बाकी कमेंट्स की ज़रूरत नहीं होती है, जिनको जो नॉलेज लेनी होती है वो मिल जाती है, समझ गए। और दूसरी बात, इसकी अगर पॉजिटिविटी तरीके से सोचा जाए कि कमेंट्स का रिप्लाई कैसे नहीं दे सकता, तो देखिए दो चैनल हैं और दो फेसबुक पेज हैं, सबको मिलाया जाए तो वन मिलियन लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, दस लाख लोग, ठीक है जी। और दस लाख में से आप ही बता सकते हो कि कितने लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं दस लाख में से। तो आपको लगता है कि कमेंट्स का जवाब देना आसान है?
अपने घर में एक शादी होती है ना, 200 लोगों को मेंटेन करना मुश्किल हो जाता है। उसमें भी अरे यार वो भूल गया, शादी का प्रोग्राम था, याद नहीं रहा, बिजी हो गया। और यहाँ तो भाई कितना बड़ा लंबा चौड़ा सिस्टम है, तो आंसर कैसे मिल पाएगा। वीडियो बना के आंसर देता हूँ, ये भी मेरे लिए बड़ी बात है, आपके लिए नहीं हो सकता है। इसमें भी टाइम निकालना मेरे लिए बड़ी बात है। आप मेरी बात को समझ गए होंगे। इमरान सफ़ी बोलते हैं सर मैं my name Imran, मैं कुवैत में हूँ इंडिया से। जो हमारा अग्रीमेंट आठ घंटे का हुआ था बट ग्यारह घंटे काम करा रहा है। अग्रीमेंट आठ घंटे का हुआ, काम ग्यारह घंटे करवा रहा है, तो भाई आपकी गलती है इसमें, क्योंकि बच्चा होता है ना माँ का, आपने छोटा बच्चा देखा होगा आपके सबके घरों में, जब तक वो रोता नहीं है उसकी माँ उसको दूध नहीं पिलाती है, उसकी माँ काम में बिजी होती है, उसको पता ही नहीं लगता। जब बच्चा रोता है तो माँ को पता लगता है। अगर आठ घंटे का अग्रीमेंट आपका हुआ और ग्यारह घंटे आपसे काम करवा रहे हैं, आप चुपचाप कर रहे हैं, तो अगला तो कल को बारह नहीं तेरह भी करवा लेगा। वो आपको आवाज़ उठानी पड़ेगी। समझ गए होंगे मेरी बात को। नरसिंह सिंह यादव ने पूछा भाई हेलो सर आपका बुक कैसे मिलेगा? भाई आपको पहले तो बता दूं, ये इस बुक की बात कर रहे हैं जो आपके विदेश से संबंधित मैंने बुक बनाई है, मेरे हाथों से लिखी गई बुक है। उसमें सब कुछ डिटेल मिल जाती है आपको, ऑफिस के बारे में, man power office, medical visa, free visa और भी बहुत सारी डिटेल। विदेश में प्रॉब्लम, यहाँ पे कोई समस्या आ जाती है, वीज़ा आफर लेटर कैसे चेक करें, लगभग फोर्टी वन पॉइंट इसमें बताए गए हैं। तीन सौ बीस पन्नों की ये बुक है। जी हाँ, तो ये बुक अगर आप लेना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं। नरसिंह यादव जी अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो उस वीडियो पे आप ऑफिस के नंबर पे कॉल करके डिटेल ले सकते हैं और फीस डाल के आपके बुक घर पे पहुंच सकती है, सिंपल सी है। तो साथियों ये कुछ कमेंट्स थे आप लोगों के, मैंने वीडियो के माध्यम से आंसर दिए हैं। आपका भी कोई कमेंट्स है तो आप वीडियो में नीचे कमेंट कर सकते हैं ताकि नेक्स्ट वीडियो में उसका रिप्लाई दिया जा सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।